Hello Friends, Welcome to Ornathy Competition Classes Friends, एक छोटी सी सी सीरीज हम लेके चले हैं इस बुक की जिसके 32 भाग, मतलब 32 वीडियो कम्प्रेट हो चुके हैं आज हम बात करेंगे भाग 33 की और प्रिवेस जितने भी वीडियो हैं तो वो सभी आप देख सकते हैं स्पीडी रेलवे जीके की प्लेलिस्ट में तो Friends, शुरू करते हैं विदाट एनि डिले आज का अपना ये वीडियो लाइक, शेर, सब्सक्राइब ये मैंने आप पर छोड़ा अगर आपको लगता है कि सब्सक्राइब करना चाहिए शेर करना चाहिए तो आप जरू करिएगा तो Friends, पहला जो पॉइंट है वो ये की विद्धूत मरकरी लैंप में कम दाप पर पारा रहता है और पंचम पाद नदी घाटी परियोजना गोदावरी नदी पर अवस्तित है अब देखिए अगला जो important point है इस book में देखिए ये जो point में आपको highlight करवा रहा हूँ ये आपके आने वाले exam के point of view से बहुत important है plus other competitive exam में अगर आप बैट रहे हैं चाहिए बाइस से का exam हो state PCS का पेलिम्स का exam हो या फिर grade D किसी postman का exam हो किसी पतवारी का exam हो वहाँ पर आपको कम से कम इतनी नौलेज सों होने होनी चाहिए ये नौलेज अक्छिनी बहुत ही basic नौलेज है और काफी important नौलेज है अगला जो point हम पढ़ते हैं इस book में की राज्य पाल पद पर नियुकती के लिए उम्मिद्वार की आयू कम से कम 35 वर्स होनी चाहिए देखिए राज्य पाल और आपका राश्टर पती दोनों की ही आयू क्या होती है बिल्कुल सेव होती है 35 वर्स कम से कम होनी चाहिए और उसके बाद एक important point में और बताना चाहूँगा जो exam में कई बर पूछा जाता है वो पूछा जाता है आपसे राज्य पाल और लोकसभा ठीक है इसके बारे में शेयर आपको पता होगा जिसको नहीं पता तो मैं उनके लिए कहना चाहूँगा कि राज्य सबा में क्या होता है कि उसकी आयू 30 वर्स से कम नहीं होने चाहिए और बात करें अगर लोकसभा कि लोकसभा में होती है 25 तो राज्य सबा, लोकसभा, राष्टपती, राज्य पाल important fact है तो आप इसको याद करना और अगर बुक आप लेके बैठे हैं तो बुक के साइड में कहीं पे इसको नोट कर लेजे अगला point है आपके सामने कि मार्गुरी डे, सीरसक, पुस्तक के लेखा कौन है तो यह है आर के नारायन अस्त होते समय सूर्य अस्त मतलब जब साम होती है 6 पेम, 7 पेम तब क्या होता सूरज डाउन होता है तो उस समय सूर्य का जो लाल दिखाई देता है जो कलर भुक किस रिजन से दिखाई देता है तो इस क्रिया को बोलते हैं परकास का परकेणन राइट, आगे बड़े, राजिस्थान नहर राजिस्थान में एक है आपका इंद्र नहर, तो सत्लुज नजी से निकलती है अगला point है आपका बाकू, खनीज तेल के लिए परसीद है और माइटो, कॉंड्रिया में स्वैसन के दुरान उर्जा निकलती है स्वाइन फिलू वाइरस का नाम H1N1 है काफी फेमस रहा था ये एक टाइम पे इसने अक्शली बिल्कुर कोहरा मचा रखा था जब ये स्वाइन फिलू हुआ था उस टाइम पे तर अक्शली एक्शली अक्शली एक्शली बार ये कोशन्स पोशा गया था आने वाले एक्शाम में भी पोशे जाने कि संभावना इसकी है तो मैंने इसको इसलिए हाइलाट करा आगे बात करते है साइन्स सिटी कॉलकटा में अवस्तित है और इसी के साथ में एक होता है साइलेंट वैली तो साइलेंट वैली कहां बारा ये है केरल में तो साइलेंट वैली और साइन्स सिटी दोनों में आपको एक्शाम में कन्फ्यूज नहीं होना है देखें मैं कन्फीज नहीं हो रहा है मैं इसलिए बोलता हूँ कि बच्चे अक्छे रियल में कन्फीज हो जाते हैं एक्जाम में पता नहीं मैंने देखें कि काफी सारे बच्चे होते हैं कि घर में जब बैठके मॉक्टरस जेते हैं इसको रच्छा करते हैं जब exam में बैठते हैं तो पता नहीं उनकी hall में ऐसा कौन सा मतलब की परिशानी होती है उनको exam paper जैसी हाथ में उनको मिलता है तो वो अपना confidence lose कर बैठते हैं तो confidence lose तभी होता है जब तेयारी में थोड़ा बहुत मतलब की ऊच निच होती है तब ही ऐसा होता है तो confidence बना के चलना है confidence बनेगा revision के माध्यम से जब revision आपका strong होगा तब आपका confidence automatic build-up हो जाएगा अगला है आपका Congress के बेल गाम अधिवेशन 1924 में हिंदी को सबसे पहले राष्ट भासा के रोप में प्रस्तुत किया गया देखें Congress से संबंदित कभी कभी आपसे एक्जाम में ये question में पूछ लेता है कि 1917 के खास बात थी Congress की ये जो अधिवेशन हुआ था कलकटा में और इस समय एनी बेसेंट जो थी पर्थम महिला अध्यक्ष बनी थी और ये थी Ireland के गैर भारतिय महिला तो एक्जाम में ध्यान लखना कि एनी बेसेंट के काल में जब स्टैंप या अध्यक्ष थी किस वर्स या अध्यक्ष थी एक्जाम में आपसे ये पोस्ता है तो 1917 और इनके काल में अधिवेशन हुआ था कलकटा में उसके बाद हम बात करते हैं कि पर्थम भारते महिला 1925 में और उनके काल में जो इस्थान था वो था आपका कानकोर तो सेलेक्टिट कुछ चीजें हैं होने को तो बहुत सारा अधिवेशन से इसमें हुए थी सापना हुए थी 1885 में उसके बाद हर मतलब की हर एक एक वर्स के गयाप में इसमें अधिवेशन होता था और ठीक है अगे बात करते हैं हम लोग की गाजी की उपादी धान करने वाला दिल्ली सलस्तनत का पहला सासा कौन दा गया सुदिन हुआ और मोहिनी अट्टम केरियर का निरते हैं उसके बाद हम बात करते हैं कि भारत का राष्टे पंचांग 1957 में सुईकरत किया गया अगला पॉइंट इंपॉइंट है डानी मार्च के दोरा परसित गान रगुपति राग अगराजा राम की संगितकार की रूप में दिगंबर विश्यू पलसकर को जाना जाता है एक वर्स में संसद की कम से कम दो बार बैटक होना और शक है अब इंपॉइंट पॉइंट है आपके सामने क्या संसद अब संसद से संबंदित कुछ चीज़े मैं आपको बताना चाहूंगा तो प्लीज इसको ध्यान से सुन लीजेगा याद कर लीजेगा या फिर कहीं पर इसको पैंड़ा जरूर कर लीजेगा जैसे संसद या बात करूँ आपसे संसद संसा संसद से संबंदित कोचिंट के से बनतों जाते हैं लेकिन संसद संसद से संस इतना संस बहुत है कि दो बार इसमें बैठाक होती है बात करते हैं सविधान की कि सविधान को बनाने में या निर्मान करने में कुल कितना समय लगा तो वो लगा दो वर्स 11 महीन अठारा दिन ये शेयर आपको पता होगा लेकिन स्टार्टिक में इसमें अनुच्छत कितने थे 395, 22 भाग थे और 8 अनुसूचियां थे देखे बस यही पॉइंट है और इंपरेंट पॉइंट एक मुझे याद और आ रहा है मैं सोच रहा हूं कि आपको लिखा देता हूं कि देखे 42 सविधान संसुधन हुआ था 1976 में ये वर्स भी आपको याद अखना है 1976 में कौन सा और जितने भी आर्टेकल है वह सभी आपको याद करने हैं और प्लस hypoth किया जैसे की अपात का लिन जो उफबंद है यह जो सब्जेक्ट है यह जो वर्ड है हमने कहा से आड़ोप्ट करा है तो यह करा है जर्मनी से जपान से हमने क्या लिया है सुबेज सं钦 से हमने क्या सब्सक्राइब करें लेकिन किसी भी एक चैनल को इमानदारी से फॉलो जुरू करें आप बस की वल अगला पॉइंट है आपका भारत का सौलेश्य जन्रल एक नियाएक सलाकार होता है और टी जो पद है गॉल्फ खेल से संबंदित होता है देश में सबसे से पहले सुर्य जय अगला पॉइंट हमारे सामने कि नील आंदुरन का जम कर समर्थन करने वाले हिंदू पैट्रियट के संपादक हरिश्चंद्र मुखड जी थे टेप रिकॉडर की टेप जो होती है उसमें जो एक्चली जो पॉडर मिलाया जाता है उसको बोलते हैं फैरो म अगनीटिक यह एक लेप होता है उसकी पॉलिश इसमें करी जाती है तो यह एक्जाम में करेबर पूछा गया है ग्रेट डी के पोस्ट में करेबर एक्जाम में पूछा गया कोशन तो अब इसको याद अखना रोबर्स का फुडबाव से सम्बंदित है और सर्ग सिक्षा विहान प्रात्मीक सिक्षा से सम्बंदित है गुरुदेव गुरुदेव क्या है रविन्दा टैगोर का उपनाम था अगला पॉइंट है हमारे सामने महात्मा बुद्ध का जनम जो हुआ था वो हुआ था 563 इसा पुर्व में और कहां पे हुआ था तो यह हुआ था कपिल और बुद्ध के पिता का नाम जो था वो आप लिख लिजिए वो था आपका सुदोधन ये थे साख्य गंडाज्ये के तो इस तरह से कुछ चीजे हैं आपको बोध और जैन दोनों से सम्बंदित एक बार देखनी है एक्जाम में जाने से पहले जौला मुखी के मुख को क् जाते हैं करेटर का जाता है और धर्म नसल जाती लिंग अत्वा जर्म इस्थान के अधार पर भीद भाव को अनुचेद 15 में निशेद करा है इसकी मनाई करी गई है इसको पूरी तरह से पर्ति बंदित किया गया है संग मरमर का रसाइनिक नाम क्या है तो वह आपका कैलसि आम होंगे वहाँ पे शहर आपसे कम पूछे जाएगा आप चाहें तो उसको नोट कर लिजिए अगला पॉइंट है हमाई सामने के राश्टे श्यम सेवक संग के परमुग सूत्र दिधार के भी हैड गवार थे और सवंदर्य का देव तक इसको बोलते हैं तो यह बोलते है सुक्री द्रह को सोर मंडल मोस्ट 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 इंपरिन टॉपिक अगर आप जोग्राफी पढ़ रहे हैं भुगोर पढ़ते हैं तो वहाँ पे आपका चैप्टर होगा सोर मंडल उससे समझे जो भी अक्टिविटी हैं आप कम्प्लीट एक एक पॉइंट को याद संदेग एतरा पिर्त्वी की बहन बहुत सारी नामों से जाना जाता है डायनमो यांत्री गोर्जा को विद्विद गोर्जा में बजलता है मिथिन नसी है फोर को मार्स के यहांज के आथी हैं अगला पॉइंट है हमारे सामने की मत अधिकार के लिए जो पहले आयो ती वो इस वर्ज सकतazing कर दा वोठ दे सकता था और इसको घटा करके करती गई फरस तो यह संसोधन ऑन शन सब्हला हुशा था और संसोधन कब हुआ था तो यह हुआ था सिक्ष्टी वंवा समें संसोधन और ये था आपका 1989 में हुआ था याद अखना लेकिन 87 में इसकी जो याचिका थी वो द्यायर करी गए थी भारत की बुक्य भूमी की तर्ट्रिका कितनी है तो वो होती है 6100 किलो मीटर अगला पॉइंट है कि पंजाब में National Institute of Sports पटियाला में अवस्तित है आधे अधूरे जो पुस्तक है इसके लेखाक है मौहन राकेस कच्चे फलो को पकाने के लिए एथिलीन गैस का परियोग के जाता है ठोस कर्बन डाएकसैट को कहते हैं सुसक बरफ और बॉकसाइट से अलमोनियम धातुक की प्राप्ती की जाती है सिसु का जो boys होता है baby होता है newborn baby होता है जो उसका sex जो उसका gender decide होता है वो होता है पिता के क्रोमोसॉम के द्वारा बिटेन के राजा जोर्ज पंचम का भारत आगमन कब हुआ था 12 दिसंबर 1911 में और उस समय लौड थे लौड होर्डिंग देते के समय में हुआ था और इसी समय ये decide करा गया था कि दिल्ली को भारत के राजधानी बनाया जाएगा तो ये point अच्छा था सेयुत लाज्टे संकिस था अपना 24 अक्टूबर 1935 को हुई थी फ्रांस की गांधी के रोप में पियरे पैरोडी को जाना जाता है रौल एक्ट के इस एक्ट को बोलते हैं बिना अपील बिना वकील तथा बिना दरील का कानून भी कहा जाता है उसके बाद देखिए जो center प प्रकेंगे जाता है पीश्ली पीश्ट पर अब हम कभर करते हैं आर की लक्षमत टाइम्स ओफ इंडिया ये कार्टनि स्निस्टोफ हें और पवन्ड कार्टनि स्ने की सबसे बड़े देश कौँकौन से है बात ऐब निश्टे से बासंकिया वैस्ते श्टा चोटे शेगरत जेके लिस्ट है और इसमें हर चीज है एक बार इसको देख लिएगा वीडियो को पॉस्ट करके प्रमुख चित्रकार है सबसे इंपॉर्टर्ट पॉर्टर्ट मोस्ट मोस्ट इंपॉर्टरंट है आपके Monalisa painting चित्रकार है इसके लियनार्दो दा विंची आगला है पाबलो पिकासो इनकी पेंटिंग का नाम है यह है गुए रनी का वाटर लिलीज कलाद मोने अब देखें महत्पूर्ण गैस विद्धुत परियोजना तो एक्जाम में आप से यह पूछता है कि कैतल गुडी परियोजना कहां पर है या गैस विद्धुत परियोजना कहां पर हिस्तित है आपके सामने चार ओप्षन देगा तो आपको एक चूस करना है इसका राइट आंसर है असम अगर तला गैस तिरिपूरा में गंधार गुजरात में दादरी उत्तरपरदेश में मैथान बिहार में उसके बाद में बात 1980 में राष्टे मारव संग्राल है 1985 में और राष्टे है अभी लेखागार 1991 में आप देखे गौतम बुद्ध के बारे में सब चीज़े सामने आपके यहां पर दिखा रहा है लुमीरी में जर्म हुआ सारनाथ में पहला उपदेश दिया सरावस्ति में सरवादिक पीज नंबर 101 में आ गए कि फॉक्लेंड का यूद 1982 में अर्जंटीना और बेटेन के बीच में वा था जिसमें बेटेन क्या हुआ था विजय रहा था वेज समाज के स्थापना श्री धरालू नाइडू ने 1871 में की थी पूना समझोता गांधी जी और अंबीडिकर के मद् सेप्टेंबर 1932 को हुआ था अलफांसु डी अलभू करको भारत में पूर्तिगाली समराज्य का वास्तिविक संसापक माना जाता है विस में सबसे बड़ी खारे पाने के जील अपी कैस्पियन सागर बाजरह उत्पादर में अगणे राज्य कौन है राजिस्थान और हैं और विटामिन A, E, D, K वसा में घुरंसील है एस या विकास बैंक का मुख्याले कहां पर है मनीला में ऑपरेशन प्रड़ का संबद दुग उत्पादन से है एनिमो मीटर का उप्योग पवन की वेक से है मानव के हिर्दे में कितने होते हैं चार चेंबर होते हैं चार व होते हैं दोनों का मतलब एक ही है वायो मेंडल दाप बैरोमीटर से मापा जाता है मौस में संबंदी घटना है कहां पर होती है शोब मंदल में होती है कैंसर का उप्चार के लिए परियुक्त रेडियो आइसो टॉप कोबाल 60 है भारत के सबसे लंबा समंदरी जो पुल है व तो मैं अपने पिछले इसी सीरीज में डिसकस कर चुका हूं मैं अगें डिसकस नहीं करूंगा पिछली वीडियो आप देखिए उसमें जो भी अक्षर चीज आपको बताए यही है उन सब को अपने इसी बुक के साइड में नोट करते चलें देखिए ठोस कारबंडा एक से के लिए अधातू है आपकी ग्रेफाइट माराश्ट में इस्तीता अलोरक्री गूफा का निर्मार किसने कराया था तो वो कराया था रास्टर कुट के सासनकाल में हूपा था रूस्का रास्टर किया है तो वह का सत्रंज रेर बज़ट को समानने बज़ट से 1924 से 1925 में के निती लौड करजन ने अपनाई थी और कुछी पुड़ी आंद्र पर्देश का नित्य सहली है मैन ओफ डेस्टिनी नैपोलियन को कहा जाता है नाटो का मुख्याले कहां पर है तो यह आपका बुरू सेल्स में अब हम बात करते हैं सेंटर पर क्या के चीज़े हैं देखते हैं इसमें इंपॉर्ट एक इंच में कितने सेंटिमेटर होते हैं तो यह होते हैं 2.54 cm एक गज़ में होते हैं 0.91 m अगर बात करी जाए एक फैदम में होते हैं 1.8 m एक नॉटिकल मिल में होते हैं 1.85 km एक लिटर में बात करी जाए तो ये होता है 1000 घंज सेंटीमेटर एक फुट में 0.30 m एक एंग स्ट्रम में होते हैं 10 की पापर माइनस 10 मीटर एक ड्रम में 1.77 g बात करता है कोशी कांग खोश करता गोलजी कोई जोर्ज गोलजी माइट्रो कॉंट्रिया रिचर्ड ओल्टमैन लाइससोंग डीडूबे राइबसोंग पैलेड नाम और निवास चेत्र पिग्मी कांगो बेसिन, बुस्मेन, कालाहरी, मरुस्तल तो चलिए फ्रेंड आज की इस वीडियो में बसके में इतना ही देखिए छोड़े छोड़े वीडियो बनाने का में डीजन ये भी है कि लंबे लंबे वीडियो ना तो आप वाश कर पाते हैं योट्व योट्व की गैडिलेंड्स रिकर्डिंग वो maximum distribute हो पाते है, मतल freight maximum ये शेयर नहीं हो पाते हैं योट्व के द्वारा, तो देखिए मैं आप से कहता हूँ कि maximum वीडियो को शेयर करिए तो आपकी हाँ से response negative आता है आप लोगों का पढ़ ड़ेगा जो शेयर का जो रेशो आता है वो आता है मातर 17 या फिर 18 है सूचिए एक लाग से ओपर सब्सक्राइबर और शेयरिंग के वर रेशो 17 या फिर 18 आपको जैसे बैस लगता है वैसे करिए बट मुझे जैसे बैस लगेगा मैं चाहता हूं कि यह वीडियो उस बच्चे तक पहुंचना चाहिए जो कंपड़िशन के त्यारी कर रहा है और रियल में पढ़ना चाहता है जो मैंगी मैं की बुक को परचेस नहीं कर सकता है इसमें आप मेरी हैल्प करिए इस वीडियो को मैक्सिमी शेयर करिए फेस्बुक के माद्यम से वाटसप के माद्यम से अगर यह वीडियो पसंद है तो प्लीज इसको लाइक करिएगा और मैं आपको एक बास का प्रामिस करता हूँ इस चाहिए करेंगे और काफी अजीब बात है कि आप लोग वीडियो को देखते हैं ना तो आप लाइक करते हैं ना याप शेयर करते हैं ना याप कमेंट्स करते हैं तो कमेंट करते हैं तो मैं सोच रहा हूँ कि खुदी इसको कुछ टम के बाद मैं डिसैबर कर दूँगा हर एक वीडियो में आप कोई भी कमेंट मुझे कि कमेंट में अक्च्री लोगों की दुकान चल रही है जी हाँ लोगों का विजन्य समारे चल रहा है कि बच्चे पूसते हैं कि सर बेरे εקजाम हैं पांसी सरे कोई जुगार है क्या वही मैं के हैं पर जुगार कर्वाने बैठा हूं इतने में दूसरे स्टूडियस सब्सक्राइबर उसके कमेंट करता है कि हां मेरे उपकर जुगार है कॉल भी अपने मुबाइल नमबर शेयर करता है तो हजार में इसे काम के क्रेवल कमेंट्स होते हैं 10 या 12 तो हजार कमेंट्स मैं क्यों पढ़ू 10 12 बच्चों के लिए इससे बड़े वो टाइम में यूटि केर एंड वाल दा बैस लगे रहिए बस इंद्यार मत करिए नोटिफिकेशन का अपने त्यारी को स्ट्रॉंग रखिए अभी से पढ़िए अभी से पढ़ना सुरू करिए बाए बाए